नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पवन सीरीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हल कराऊंगा, तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए, इससे पहले भी मैं पवन सीरीज के क्वेश्चंस का एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो जो लोग अभी तक मेरा वो वीडियो न देखे हों तो DELED 3rd semester math के प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप लोग मेरा वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, एक हज़ार पचास रुपये का दो प्रतिशत दर से छः वर्ष का मिश्र धन ज्ञात कीजिए। एक हज़ार पचास रुपये का दो प्रतिशत दर से छः वर्ष का मिश्र धन ज्ञात कीजिए। देखिए, यहाँ पर मूलधन दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर मूलधन दिया हुआ है कितना, एक हज़ार पचास, और उसके बाद फिर देखिए दर दी हुई है दो प्रतिशत, और उसके बाद फिर दिया हुआ है समय, समय देखिए दिया हुआ है छः वर्ष। तो इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर साधारण ब्याज निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए मिश्र धन दिया गया, सॉरी मिश्र धन ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको ब्याज पता होना चाहिए, क्योंकि जब मूलधन में ब्याज को जोड़ेंगे तभी हमें मिश्र धन पता चलेगा। तो इसलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले साधारण ब्याज निकालेंगे। और यहाँ पर देखिए चक्रवृद्धि मिश्र धन तो पूछा नहीं गया है, नहीं तो हम यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज निकालते। यहाँ पर हमको साधारण ब्याज ही निकालना है। तो देखिए साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है उसको पहले लगा लेते हैं। साधारण ब्याज बराबर, तो देखिए साधारण ब्याज का फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। ये फार्मूला यहाँ पर लगा देंगे और इसके द्वारा हम साधारण ब्याज को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना है, एक हज़ार पचास है, और उसके बाद फिर देखिए दर दिया हुआ है दो प्रतिशत, और फिर समय दिया हुआ है छः वर्ष, और बटे में क्या करेंगे, सौ कर देंगे। अब यहाँ से देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, फिर दो से दस को कैंसिल कर देंगे, दो पंचे दस हो जाएगा, और इस पाँच से फिर एक सौ पाँच को कैंसिल कर देंगे, तो यहाँ पर देखिए पाँच दुन्ना दस हो जाएगा और फिर पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इक्कीस गुणे छः बचे हैं, तो यहाँ पर देखिए इक्कीस गुणे छः बचे हैं, तो यहाँ पर इनका गुणा कर लेंगे, तो देखिए छः कम छः हो जाएगा और छः दुन्ना बारह, यानी कि यहाँ पर एक सौ छब्बीस हो जाएगा। यानी कि साधारण ब्याज हमारा कितना हो जाएगा छः वर्ष का, तो ये हो जाएगा एक सौ छब्बीस रुपया। अब इस एक सौ छब्बीस रुपया को क्या करेंगे, मूलधन में जोड़ देंगे तो हमारा मिश्र धन पता चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मिश्र धन का फार्मूला देखिए क्या होता है, मिश्र धन बराबर, तो देखिए मिश्र धन बराबर होता है ब्याज ब्याज प्लस मूलधन, ब्याज प्लस मूलधन। तो देखिए ब्याज कितना है यहाँ पर, ब्याज निकला है एक सौ छब्बीस रुपया और मूलधन हमारा कितना है एक हज़ार पचास रुपया। तो इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो देखिए कितना आएगा, यहाँ पर देखिए छः हो जाएगा, फिर यहाँ पाँच दो सात हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए एक हो जाएगा और फिर एक हो जाएगा, यानी कि एक हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपया हमारा जो है मिश्रधन आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से हल हो जाएगा। देखिए जो पवन की सीरीज है उसमें ये क्वेश्चन जो है वो दूसरी टाइप से थोड़ा सा बताया गया है, तो वहाँ पर जिन लोगों को वो तरीका अच्छा लगे तो उस तरीके से भी लगा सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और अगर ये आपको आसान लगे तो इस तरीके से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये दूसरा तरीका भी बता दिया गया है। और वहाँ पर क्या किया गया है, जो पवन सीरीज में सॉल्यूशन दिखाया गया है वहाँ पर पहले एक वर्ष का ब्याज निकाला गया है, फिर छः वर्ष का ब्याज निकाला गया है और उसके बाद फिर जो है छः वर्ष का ब्याज निकाल करके उसके बाद फिर जो है मूलधन में जोड़ा गया है। और यहाँ पर एक साथ में जो है छः वर्ष का ब्याज निकाल करके और उसके बाद फिर जो है मूलधन में जोड़ दिया गया है। तो इस प्रकार से जो है हमारा मिश्रधन पता चल जाएगा। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की दर से पच्चीस सौ रुपये का दो वर्ष छः माह का छः प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज तथा मिश्र धन ज्ञात कीजिए। साधारण ब्याज की दर से पच्चीस सौ रुपये का दो वर्ष छः माह का छः प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज तथा मिश्र धन ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन देखिए 2018 में आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए मूलधन दिया हुआ है, समय दिया हुआ है और दर दी हुई है। तो इसको सबसे पहले हम लिख लेंगे। देखिए मूलधन दिया हुआ है कितना, पच्चीस सौ रुपये, और उसके बाद फिर देखिए समय दिया हुआ है, समय दिया हुआ है देखिए दो वर्ष छः माह दिया हुआ है। तो इसको हम चाहें तो इसको जो है वर्ष में चेंज कर सकते हैं। तो देखिए दो वर्ष छः माह दिया हुआ है तो इसको हम लिख सकते हैं टू पॉइंट फाइव वर्ष, यानी कि ढाई वर्ष इसको लिखा जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर दो वर्ष छः माह जो है समय दिया हुआ तो इसको ढाई वर्ष इस तरीके से लिखा जा सकता है। और फिर देखिए दर दी हुई है, तो दर देखिए कितनी हो जाएगी, दर छः, देखिए छः प्रतिशत हो जाएगी। तो यहाँ पर छः प्रतिशत लिख लेंगे। अब यहाँ पर हम साधारण ब्याज निकाल लेंगे। तो देखिए साधारण ब्याज का सीधे से फार्मूला लगा देंगे। साधारण ब्याज बराबर साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। यहाँ पर ये फार्मूला लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, पच्चीस सौ दिया हुआ है, और फिर दर दी हुई है कितनी, छः प्रतिशत, और फिर समय देखिए दिया हुआ है टू पॉइंट फाइव वर्ष, और फिर बटे में कर देंगे हंड्रेड। अब यहाँ पर देखिए इस पॉइंट को हटाएंगे और यहाँ पर एक जीरो बढ़ा लेंगे और उसके बाद दो जीरो यहाँ से कैंसिल करेंगे और यहाँ से दो जीरो कैंसिल कर देंगे। और फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसको जो है पाँच से इसको कैंसिल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच से इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच दुन्ना दस और यहाँ पर हो जाएगा पचाहम पच्चीस। और उसके बाद फिर इस दो को जो है इस दो से जो है इस छः को कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पर दो तिहाई छः हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कितना बचा, यहाँ पर पाँच बचा है और यहाँ पर तीन और यहाँ पर पच्चीस बचा हुआ है। तो यहाँ पर इन सभी का गुणा कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और पंद्रह पछे पचहत्तर, पचहत्तर का पाँच हो जाएगा और फिर पंद्रह दुन्ना तीस और तीस सात सैंतीस, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर रुपया। अब तीन सौ पचहत्तर रुपया यहाँ पर देखिए साधारण ब्याज हमारा निकल आया है। अब जब साधारण ब्याज निकल आया है तो इसकी सहायता से हम मिश्र धन भी ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब जो है मिश्र धन का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए मिश्र धन का फार्मूला क्या होता है, मिश्र धन बराबर होता है मूलधन, मूलधन प्लस ब्याज। अब जो ब्याज निकाले हैं उसको जो है मूलधन में जोड़ देंगे तो हमारा मिश्र धन पता चल जाएगा। तो देखिए मूलधन कितना दिया हुआ था, पच्चीस सौ दिया हुआ था, तो यहाँ पर पच्चीस सौ लिख लेंगे। और फिर जो है ब्याज हम निकाले हैं कितना, तीन सौ पचहत्तर रुपये, तो तीन सौ पचहत्तर रुपये इसमें ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए पचहत्तर हो जाएगा और पाँच में तीन जोड़ेंगे तो पाँच तीन आठ हो जाएगा और यहाँ पर दो हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया हमारा मिश्रधन आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चक्रवृद्धि मिश्र धन ज्ञात करने का प्रतीकात्मक सूत्र लिखिए, यह भी बताइए कि प्रयुक्त प्रतीक किन अर्थों में है। देखिए ये क्वेश्चन भी जो है दो हज़ार अठारह में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए सीधे से फार्मूला सिर्फ पूछा गया है, फार्मूला ही यहाँ पर लिखना है। कहा गया है कि चक्रवृद्धि मिश्र धन ज्ञात करने का प्रतीकात्मक सूत्र लिखिए और यह भी बताइए कि प्रयुक्त प्रतीक हैं किन अर्थों में है। तो देखिए इसको हम कैसे हल करेंगे या इसका फार्मूला क्या होता है ये आप लोग यहाँ पर जान लीजिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो हज़ार अठारह में पूछा भी गया है। तो चलिए देखते हैं।
तो देखिए चक्रवृद्धि मिश्रधन का फार्मूला क्या होता है, यहाँ पर लिख लेते हैं। चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर, चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर, देखिए फार्मूला होता है इसका मूलधन, मूलधन और ब्रैकेट में होता है वन प्लस दर बटे सौ के पावर समय। ये फार्मूला होता है हमारा चक्रवृद्धि मिश्रधन का। देखिए चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर मूलधन और फिर वन प्लस दर बटे सौ की पावर समय, इस तरीके से ये फार्मूला होता है चक्रवृद्धि मिश्रधन का। और यहाँ पर देखिए चक्रवृद्धि मिश्रधन को ए से लिखा जाता है, यानी कि एफ आर अमाउंट होता है। फिर यहाँ पर देखिए जो मूलधन होता है उसको पी से प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि पी फॉर प्रिंसिपल यानी कि मूलधन होता है। और फिर यहाँ पर वन प्लस यहाँ पर दर को आर से लिखा जाता है, आर फॉर रेट हो जाता है यानी कि दर, और बटे हंड्रेड। और फिर यहाँ पर अ, समय, समय को टी से जो है लिखा जाता है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा टी, टी फॉर टाइम। तो इस प्रकार से ये फार्मूला हो जाएगा चक्रवृद्धि मिश्रधन का। देखिए ए बराबर पी और ब्रैकेट में हो जाएगा वन प्लस आर बटे हंड्रेड के पावर टी। अब यहाँ पर जो है इनका जो है लिख लेते हैं कि ए को क्या कहते हैं और पी को क्या कहते हैं और आर को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए फार होता है मिश्रधन, ए फार क्या होता है मिश्रधन, यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं अमाउंट, अमाउंट। और उसके बाद फिर पी फार क्या हो जाएगा, देखिए पी फार हो जाएगा मूलधन, पी फार मूलधन हो जाएगा, मूलधन जो है इंग्लिश में इसको कहते हैं प्रिंसिपल, प्रिंसिपल। और उसके बाद फिर देखिए आर फार क्या हो जाएगा, देखिए आर फार हो जाएगा रेट यानी कि दर, आर फार रेट यानी कि दर हो जाएगा। और फिर जो है टी फार क्या हो जाएगा, टी फार हो जाएगा समय यानी कि टाइम, अंग्रेजी में क्या कहेंगे इसको, टाइम। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर ये फार्मूला हो जाएगा ए बराबर पी और ब्रैकेट में हो जाएगा वन प्लस आर बटे हंड्रेड की पावर टी। यहाँ पर ए फार हो जाएगा मिश्रधन यानी कि अमाउंट, पी फार मूलधन यानी कि प्रिंसिपल, और आर फार रेट यानी कि दर, और टी फार समय यानी कि टाइम। तो इस प्रकार से ये फार्मूला जो है लिखा जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, दो हजार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। देखिए अभी तक जो क्वेश्चन दो हल करवाए हैं वो साधारण ब्याज से संबंधित थे और ये क्वेश्चन जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज का है। तो यहाँ पर देखिए अगर साधारण ब्याज हमको निकालना होता तो यहाँ से देखिए हम जो है सीधे साधारण ब्याज का फार्मूला लगा देते और निकाल लेते, क्योंकि यहाँ पर देखिए मूलधन दिया हुआ है, दर दी हुई है और समय दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर हमको चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो इसके लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमको मिश्र धन ज्ञात करना पड़ेगा और फिर मिश्र धन जब आ जाएगा तो उसमें से हम मूलधन को घटा देंगे तो हमारा जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो पता चल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम मिश्र धन को निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, देखिए मूलधन दिया हुआ है हमारा दो हज़ार रुपये और उसके बाद फिर दर दी हुई है कितना, दस प्रतिशत, और समय दिया हुआ है देखिए तीन वर्ष, समय दिया हुआ है तीन वर्ष। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर मिश्र धन का सीधे से फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए मिश्र धन का फार्मूला क्या होता है, अभी ऊपर लिखा चुके हैं। मिश्र धन बराबर होता है मूलधन, मूलधन और ब्रैकेट में होता है वन प्लस आर बटे हंड्रेड, या कह लीजिए दर बटे, यहाँ पर दर लिख लीजिए पूरा, चाहे दर बटे हंड्रेड की पावर समय, ये होता है फार्मूला। अब यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, दो हज़ार दिया हुआ है, तो इसको लिख लेंगे। और फिर देखिए दर कितनी दी हुई है, दस दी हुई है, तो दस लिख लेंगे और बटे हंड्रेड हो जाएगा। और समय दिया हुआ तीन, तो यहाँ पर पावर में तीन लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर हो जाएगा दो हज़ार और फिर यहाँ पर वन प्लस, यहाँ पर देखिए इस जीरो से ये जीरो कैंसिल कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे दस की पावर तीन। अब यहाँ पर जो है इसको यहाँ पर देखिए इसमें जो है इससे गुणा कर लेंगे और इसमें एक जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए दस एक कम दस और एक ग्यारह हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह और बटे में दस हो जाएगा और इसकी पावर में तीन कर लेंगे। अब इनका जो है अलग अलग गुणा कर लेंगे। यहाँ पर देखिए दो हज़ार गुणे, यानी कि ये तीन बार है, देखिए पावर में तीन है, तो इसको इस तरीके से इसका विस्तार कर लेंगे, ग्यारह बटे दस और फिर ग्यारह बटे दस हो जाएगा और फिर एक बार ग्यारह बटे दस हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर तीन जीरो नीचे हैं और तीन जीरो ऊपर है, तो इन सभी को कैंसिल कर देंगे इस तरीके से। और फिर यहाँ पर देखिए तीन बार ग्यारह है और यहाँ पर दो बचा हुआ है, तो यहाँ पर देखिए ग्यारह दुन्ना बाईस हो जाएगा और फिर ग्यारह ग्रहियम एक सौ इक्कीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बाईस बचा और एक सौ इक्कीस बचा। अब इसको भी गुणा कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए बाईस एक कम बाईस का दो हो जाएगा और फिर बाईस दुन्ना चौवालीस और चौवालीस दो छियालीस हो जाएगा और फिर बाईस एक कम बाईस और चार छब्बीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से दो हज़ार छः सौ बासठ हमारा मिश्र धन निकल आएगा। और उसके बाद फिर जो है हमको निकालना क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो यहाँ पर देखिए हम चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला लगा देंगे। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है मिश्र धन माइनस मूलधन, मिश्र धन माइनस मूलधन, यानी कि जो मिश्र धन होता है उसमें क्या होता है, मूलधन भी शामिल रहता है और ब्याज भी शामिल रहता है। और अगर मिश्र धन में से मूलधन को घटा दिया जाए तो हमारा जो ब्याज है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमको ब्याज निकालना है, इसलिए हम क्या करेंगे, मिश्र धन में से मूलधन को घटा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मिश्र धन कितना दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए निकाल चुके हैं मिश्र धन छब्बीस, यानी कि जो है छब्बीस सौ बासठ रुपया दिया हुआ है, यानी कि दो हज़ार छः सौ बासठ। तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार छः सौ बासठ माइनस मूलधन कर लेंगे। मूलधन कितना दिया हुआ, दो हज़ार दिया हुआ है, तो इसको घटा लेंगे तो देखिए हमारा कितना आ जाएगा, छः सौ बासठ रुपये हमारा आ जाएगा। यानी कि जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो कितना आ जाएगा, छः सौ बासठ रुपये। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ हजार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज छमाही दिया जाता है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो गया है क्योंकि यहाँ पर कहा गया है ब्याज जो है छमाही दिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सेम प्रोसेस इसका भी उसी तरीके से है, लेकिन थोड़ा सा इसमें चेंजिंग करते हैं। चेंजिंग क्या करते हैं, देखिए जब ब्याज छमाही दिया जाता है तो इसमें क्या करते हैं कि दर जो दी हुई होती है उसको आधा कर लेते हैं और जो समय दिया रहता है उसको दो गुना कर लेते हैं और बाकी सवाल सेम रहता है। जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन बताए हैं सेम उसी प्रकार से ये भी क्वेश्चन रहेगा। सिर्फ हमको चेंजिंग क्या करनी है कि जो दर दी गई है उसको आधा कर लेंगे और जो समय दिया है वो दो गुना कर लेंगे। यानी कि जैसे यहाँ पर देखिए समय दो वर्ष दिया हुआ है तो दो वर्ष में कितने छमाही बनेंगे, तो देखिए दो वर्ष में चार छमाही बनेंगे, यानी कि दो को हम दो से गुणा कर लेंगे तो चार हो जाएगा। और यहाँ देखिए दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज कहा गया है, तो यहाँ पर हमको छमाही ब्याज चाहिए, तो यहाँ पर हम दस को क्या करेंगे, आधा कर लेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम इनको सबसे पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, मूलधन बराबर आठ हजार रुपये। और फिर देखिए दर निकाल लेंगे, दर देखिए दस प्रतिशत हमारा वार्षिक दिया हुआ है, तो इसको हमको छमाही में चेंज करना है, तो यहाँ पर बटे में दो कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा पाँच प्रतिशत जो है पाँच प्रतिशत छमाही, यहाँ पर लिख लेंगे पाँच प्रतिशत प्रति छमाही। और उसके बाद फिर देखिए समय, समय देखिए दो वर्ष दिया हुआ है, समय कितना दिया हुआ, दो वर्ष, तो यहाँ पर दो गुणे दो कर लेंगे, यहाँ पर दो गुणे दो, तो यहाँ पर हो जाएगा दो दुन्ना चार, यानी कि चार छमाही समय यहाँ पर हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब सेम वही फार्मूला लगा देंगे जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में लगाए हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, अब हम मिश्र धन का फार्मूला लगा लेंगे। मिश्र धन बराबर फार्मूला क्या होता है, मिश्र धन बराबर मूलधन, मिश्र धन बराबर मूलधन और ब्रैकेट में हो जाएगा वन प्लस दर बटे सौ की पावर समय, यहाँ पर ये फार्मूला लगा लेंगे। अब इसकी सहायता से हम मिश्र धन निकाल लेंगे। देखिए मूलधन हमारा दिया हुआ कितना, आठ हज़ार, और फिर यहाँ पर दर देखिए कितनी दी हुई है, पाँच प्रतिशत, तो यहाँ पर पाँच लिख लेंगे, बटे हंड्रेड हो जाएगा। और समय दिया हुआ है चार, तो यहाँ पर पावर में चार हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर इसको सरल कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहले आठ हज़ार और फिर वन प्लस यहाँ पर देखिए पाँच से इसको कैंसिल कर लेंगे, तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, पाँच दुन्ना दस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए पाँच एकम पाँच और पाँच दुन्ना दस हो जाएगा, और यहाँ पर एक जीरो बच गया तो यहाँ पर बीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक बटे बीस आ जाएगा और इसकी पावर में चार है तो यहाँ पर चार लिख देंगे। अब यहाँ पर जो है क्या करेंगे, इस बीस का इसमें गुणा करेंगे और इसमें एक जोड़ लेंगे। कुल मिलाकर के यहाँ पर समझ लीजिए कि इसके बटे में एक करके हम क्या करेंगे, एक और बीस का एलसीएम लेंगे, तो एक और बीस का एलसीएम कितना होगा, बीस होगा। तो इसीलिए जो है यहाँ पर जब इसके बटे में बीस हम करेंगे तो यहाँ पर ऊपर भी बीस से गुणा करना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पर कहते हैं कि देखिए बीस से इसका गुणा कर लेंगे और उसमें एक जोड़ लेंगे और बटे में बीस लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आठ हज़ार और फिर यहाँ पर हो जाएगा बीस और एक इक्कीस, यानी कि इक्कीस बटे बीस हो जाएगा हमारा और पावर में चार हो जाएगा। अब देखिए इसको हम अलग अलग लिख लेंगे, यानी कि गुणे के रूप में चार बार लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आठ हज़ार हो जाएगा और फिर गुणे इक्कीस बटे बीस हो जाएगा और फिर गुणे इक्कीस बटे बीस हो जाएगा और फिर गुणे इक्कीस बटे बीस हो जाएगा और फिर एक बार इक्कीस गुणे बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर तीन जीरो हैं और यहाँ पर भी तीन जीरो नीचे कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये, ये और ये तीन जीरो यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएंगे। और उसके बाद फिर देखिए दो दुन्ना चार और चार दुन्नी आठ, यहाँ पर देखिए आठ हो रहा है और यहाँ पर भी देखिए आठ है, तो ये जो है तीनों दो कट जाएंगे और इससे जो है ये आठ कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर जो है चार बार इक्कीस बचा हुआ है और बटे में बीस है। तो देखिए इनका अब हम क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे। तो अब देखिए इनका हम क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इक्कीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस गुणे इक्कीस, यानी कि चार बार है। तो यहाँ पर देखिए इक्कीस का इक्कीस से गुणा करेंगे तो देखिए इक्कीस एक कम इक्कीस हो जाएगा, फिर इक्कीस दूना बयालीस और बयालीस दो चौवालीस, यानी कि यहाँ पर चार सौ इकतालीस हो जाएगा। तो इसका गुणा भी चार सौ इकतालीस होगा। अब जो है चार सौ इकतालीस इसका भी गुणा होगा। अब चार सौ इकतालीस गुणे चार सौ इकतालीस बटे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चार सौ इकतालीस और चार सौ इकतालीस का गुणा हम अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार सौ इकतालीस और गुणे चार सौ इकतालीस, यहाँ पर देखिए इसका गुणा कितना होगा। यहाँ पर सबसे पहले एक का गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक हो जाएगा, चार हो जाएगा और चार हो जाएगा, फिर एक स्टेप छोड़ देंगे, फिर चार एक कम चार हो जाएगा, चार चौक सोलह हो जाएगा और फिर यहाँ पर चार चौक सोलह एक सत्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर दो स्टेप छोड़ देंगे। अब देखिए चार से पुनः गुणा करना है तो यही संख्याएं हम पुनः उतार लेंगे एक स्टेप इधर से छोड़ करके। तो यहाँ पर हो जाएगा चार, फिर छः, फिर सात और फिर एक। अब यहाँ पर इनको हम जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए एक हो जाएगा, आठ हो जाएगा और फिर चार चार आठ और आठ छः चौदह, चौदह का चार हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए जो है कितना हो जाएगा, चौदह यहाँ पर भी हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए नौ हो जाएगा, सात एक आठ एक नौ हो जाएगा और फिर यहाँ पर एक हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर देखिए इनका गुणा कितना आ जाएगा, यहाँ पर नीचे लिख लेते हैं उन्नीस और फिर चौवालीस और इक्यासी, उन्नीस चौवालीस और इक्यासी ये आ जाएगा इनका गुणा।
और बटे में बीस है। अब देखिए इसको हमको क्या करना है, बीस से भाग करना है। अब देखिए इसको अगर आप भाग करना ना चाहें, यानी कि ये अगर आपको कठिन लग रहा हो तो इसका और जो है सरल तरीका है उत्तर लाने का। यहाँ पर देखिए इसके बटे में, यानी कि इस संख्या के बटे में यहाँ बीस है, तो इसको अगर हम पाँच से गुणा कर लें, देखिए पाँच से अगर गुणा करेंगे तो बीस पंचे सौ हो जाएगा। ऊपर भी हम पाँच से गुणा कर लें तो देखिए पाँच से गुणा करने पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए पाँच एक कम पाँच हो जाएगा और पचवट है चालीस हो जाएगा, चालीस का जीरो और फिर पाँच चौक बीस, बीस चार चौबीस हो जाएगा, फिर पाँच चौक बीस और बीस दो बाईस हो जाएगा, फिर यहाँ पर पाँच नवा पैंतालीस और पैंतालीस दो सैंतालीस हो जाएगा और फिर पाँच एक कम पाँच और पाँच चार नौ, यानी कि यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हो जाएगा नौ सात दो चार और फिर जीरो पाँच, ये संख्याएं आ जाएंगी। और इसके बटे में देखिए कितना हो जाएगा, यहाँ पर इसके बटे में हो जाएगा बीस पंचे सौ। अब यहाँ पर देखिए आसान इसलिए ये है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ गुणा करना पड़ा हमको, भाग नहीं करना पड़ा। और यहाँ पर देखिए बटे में हंड्रेड आ गया है। अब अगर हम हंड्रेड से इसको भाग करेंगे तो यहाँ पर दो अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए दो जीरो हैं और यहाँ पर इससे अगर हम भाग करेंगे, अगर पूरी पूरी संख्या नहीं कटेगी तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर दो अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लास्ट में अगर जीरो जीरो होता तो हो सकता है कि सौ से ये संख्या कट जाती, लेकिन यहाँ पर लास्ट में पाँच है, इसलिए यहाँ पर ये संख्या जो है वो हंड्रेड से पूरी पूरी नहीं कटेगी। यहाँ पर क्या करेंगे, दो अंकों के बाद दशमलव लगा देंगे, तो यही जो है हमारा क्या आ जाएगा, मिश्रधन आ जाएगा। यानी कि यहाँ पर हो जाएगा सत्तानबे चौबीस पॉइंट यहाँ पर जीरो पाँच आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा मिश्रधन। और हमको देखिए निकालना क्या है, हमको निकालना है ब्याज। तो देखिए जो है हमको ब्याज निकालना है, इसलिए यहाँ पर देखिए ब्याज का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज बराबर फार्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है मिश्रधन माइनस मूलधन, मिश्रधन माइनस मूलधन। तो देखिए मिश्रधन हमारा कितना निकला हुआ है, यहाँ पर देखिए सत्तानवे चौबीस पॉइंट जीरो पाँच, और मूलधन कितना दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ है हमारा आठ हज़ार रुपये। तो यहाँ पर आठ हज़ार रुपये घटा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर आठ हज़ार रुपये इसमें से घटाएंगे तो यहाँ पर सीधे सीधे एक हज़ार सात सौ चौबीस पॉइंट जीरो पाँच आ जाएगा। ये हमारा हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाँच हजार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए, 2017 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर जो है मूलधन दिया हुआ है पाँच हज़ार रुपये और जो है वार्षिक ब्याज की दर कितनी दी हुई है दस प्रतिशत और तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लिख लेंगे मूलधन। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ है पाँच हज़ार रुपये। और फिर देखिए यहाँ पर दर दी हुई है कितनी, दर दी हुई है दस प्रतिशत, तो यहाँ पर दस प्रतिशत लिख लेंगे। और समय दिया हुआ है तीन वर्ष, तो यहाँ पर समय लिख लेंगे तीन वर्ष। अब सीधे से हम फार्मूला लगा देंगे मिश्र धन का। तो देखिए मिश्र धन बराबर फार्मूला क्या होता है, मिश्र धन बराबर मूलधन और फिर वन प्लस दर बटे सौ की पावर समय। तो ये हो जाएगा फार्मूला। अब यहाँ पर देखिए मूलधन हमारा कितना दिया हुआ है, पाँच हज़ार दिया हुआ है। और फिर यहाँ पर दर देखिए कितनी दी हुई है, दस बटे हंड्रेड हो जाएगा। और यहाँ पर समय देखिए तीन वर्ष दिया हुआ तो पावर में तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर पाँच हज़ार हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ से जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर दस एक कम दस एक ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह बटे दस की पावर तीन हो जाएगा। अब इनको अलग अलग कर लेंगे विस्तृत रूप में, तो यहाँ पर पाँच हज़ार हो जाएगा और गुणे यहाँ पर देखिए ग्यारह बटे दस तीन बार है, यानी कि पावर में तीन है, तो इसको हम विस्तृत रूप में लिख लेंगे ग्यारह बटे दस गुणे ग्यारह बटे दस और उसके बाद फिर एक बार और गुणा होगा ग्यारह बटे दस। अब यहाँ पर देखिए इन तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए बटे में संख्याएं खत्म हो चुकी हैं, ऊपर संख्याएं बची हैं, तो यहाँ पर देखिए इनका गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच का ग्यारह से गुणा करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा और गुणे यहाँ पर देखिए ग्यारह गुणे ग्यारह और बचा है तो ग्यारह ग्रहियम एक सौ इक्कीस हो जाएगा। और फिर यहाँ पर पचपन का देखिए एक सौ इक्कीस से गुणा करेंगे तो यहाँ पर पचपन एक कम पचपन का पाँच हो जाएगा और पचपन दुन्ना देखिए एक सौ दस हो जाएगा और पाँच यहाँ पर जो बचा था उसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह हो जाएगा। एक सौ पंद्रह का पाँच लिखेंगे। अब यहाँ पर ग्यारह बचा, अब यहाँ पर देखिए पचपन एक कम पचपन हो जाएगा और ग्यारह इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छाछठ हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए छः हज़ार कितना हो जाएगा, छः हज़ार छः सौ पचपन आ जाएगा, यानी कि मिश्र धन हमारा कितना आ जाएगा छः हज़ार छः सौ पचपन रुपया। अब हमको निकालना क्या है, ब्याज निकालना है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो यहाँ पर देखिए चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला लगा देंगे।
चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला होता है मिश्रधन माइनस मूलधन। तो यहाँ पर देखिए मिश्रधन हमारा निकल ही चुका है, तो यहाँ पर देखिए मिश्रधन माइनस मूलधन फार्मूला लगा देंगे और उसके बाद फिर मिश्रधन यहाँ पर लिख लेंगे। देखिए मिश्रधन कितना आया है, छः हज़ार छः सौ पचपन रुपये। तो यहाँ पर छः हज़ार छः सौ पचपन माइनस कितना कर देंगे, मूलधन हमारा है पाँच हज़ार, तो यहाँ पर पाँच हज़ार इसमें से माइनस कर देंगे। तो देखिए इसमें से पाँच हज़ार माइनस करेंगे और यहाँ पर छः हज़ार है तो यहाँ पर एक हज़ार बचेगा और ये छः सौ पचपन एक्स्ट्रा है तो छः सौ पचपन यहाँ पर लिख लेंगे, यानी कि हमारा एक हज़ार छः सौ पचपन रुपये चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हज़ार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। एक हज़ार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे। तो देखिए ये क्वेश्चन भी 2019 में पूछा गया है, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी है क्योंकि सेम इसी टाइप के क्वेश्चन आप लोगों को बताए जा चुके हैं। सारे के सारे क्वेश्चन एकदम एक ही फार्मूले पर आधारित हैं, तो इसलिए आप सभी लोग इसको बहुत ही आसानी से कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे हल करेंगे। देखिए यहाँ पर मूलधन दिया हुआ है, मूलधन कितना दिया हुआ है, एक हज़ार रुपये, और उसके बाद फिर देखिए दर दी हुई है, यहाँ पर देखिए दस प्रतिशत वार्षिक, यहाँ पर ब्याज शब्द छूटा हुआ है, लिख लेंगे वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए दर दी हुई है दस प्रतिशत और फिर देखिए समय दिया हुआ है दो वर्ष, समय दो वर्ष। अब यहाँ पर सीधे से हम चक्रवृद्धि मिश्रधन का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए चक्रवृद्धि मिश्रधन का फार्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर, चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर फार्मूला होता है, देखिए मूलधन, मूलधन और फिर वन प्लस दर बटे हंड्रेड की पावर समय, ये फार्मूला होता है। अब यहाँ पर इनके मान रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मूलधन कितना दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ है एक हज़ार और फिर वन प्लस दर दी हुई है दस प्रतिशत बटे सौ हो जाएगा और यहाँ पर समय दिया हुआ है दो वर्ष, तो पावर में दो कर लेंगे। अब यहाँ पर हो जाएगा एक हज़ार और फिर यहाँ पर देखिए इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। फिर यहाँ पर जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर दस एक कम दस एक ग्यारह, ग्यारह बटे दस हो जाएगा और इसकी पावर में दो हो जाएगा। अब इनको अलग अलग कर लेंगे विस्तृत रूप में, तो यहाँ पर एक हज़ार गुणे ग्यारह बटे दस हो जाएगा और फिर ग्यारह बटे दस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इन दो जीरो से इसके दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए ग्यारह ग्रहियम एक सौ इक्कीस हो जाएगा और एक सौ इक्कीस का दस से गुणा करेंगे तो देखिए एक सौ इक्कीस के आगे एक जीरो बढ़ जाएगा, यानी कि हमारा कितना हो जाएगा एक हज़ार दो सौ दस रुपये आ जाएगा। यानी कि जो चक्रवृद्धि मिश्र धन आया वो हमारा कितना आया एक हज़ार दो सौ दस रुपये। अब हमको क्या करना है, अब हमको जो है चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, तो हम क्या करेंगे चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला लगा देंगे। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, देखिए चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला होता है मिश्र धन माइनस मूलधन, मिश्र धन माइनस मूलधन। तो देखिए मिश्र धन हमारा निकला है कितना एक हज़ार दो सौ दस रुपये माइनस मूलधन कितना है, तो देखिए मूलधन है एक हज़ार रुपये। अब इसमें से घटाएंगे, देखिए एक हज़ार दो सौ दस में से एक हज़ार घटाएंगे तो यहाँ पर दो सौ दस रुपये हमारा निकल आएगा, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज हमारा कितना आ जाएगा दो सौ दस रुपया। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन हल हो जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।